हलो फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चैनल चैमातादी इस वीडियो में आज मैं आपके साथ सेर कर रही हूं हलचट, पूजा सामिक रिजी से हरचट, कमरचट, चंदनचट, लहलीचट और बल्राम जयनती के नाम से जाना जाता है अलग-अलग छेतरों के हिसाब से इसके नाम भी अलग-अलग हो सकते हैं हल चट का पर्वु भादों महा के किश्न पक्ष की सष्टी को मनाया जाता है, इसे हल सष्टी के नाम से भी जाना जाता है इस दिन भगवान बलराम का जनम हुआ था जो कि भगवान कृष्ण के बड़े भाई है बलराम जी का प्रिया अस्त्र है हल और मूसल इसलिए हल सष्टी के प्रत में हल से जुती हुई किसी भी फल या अनाज का सेवन नहीं किया जाता है तो चलिए आये देख लेते हैं पूझा सामिकरी हल सष्टी के पूझा में एक छे translate बनाय जाती है जो कि ठाक के पत्तों से या फिर महूआ के पत्तों से ये कांस से बनाय जाती है अब हमें चाहिए होगी एक हल सष्टी माता की photo यदि आपको इस प्रकार की फोटो मार्केट में नहीं मिलती है तो आप दीवार पर छट माता का चित्र बना कर भी यह पूजा कर सकते हैं, इस कैलेंडर में शंकर पार्वती, तुरुगाजी, गंगा, यमना, गाय और हलसरष्टी की कथा भी होती है, हलसरष्टी की पूजा क बुने हुए चन, मटर, जौनरी, इस पकार के साथ अनाज हमने लिये हैं, इसके अलाबा हमने भेंस के दूद से बने हुई वर्फी लिया है, और भेंस के दूद से बना हुआ तही लिया है, हलसरष्टी के प्रत में आपको भूले से भी गाय के दूद, तही या फिर गोव पिटारी लेनी है, जिसमें एक हमने चुंदरी लिये हैं, बिचिया लिये हैं, पाउडर, चूड़ी, नेल पेंट, सिंदूर, क्रीम और एक रूमा लिया है, ये स्वहाक पिटारी आप सोले शंगार की भी बना सकते हैं, या फिर पांच साथ स्वहाक की चीजों की भी बना सकते हैं, अब हमने लिये हैं कुछ महुए के पत्ते, जिस पर हम मातारानी के लिए साथ अनाच का भोग निकालेंगे, और अपने लिए पसई के चावल का भोग निकालेंगे, एक हमने लेना है जलका कलस, ये जलका कलस आप तांबे का या फिर पेतल का ले सकते हैं, उसके पाद हमें लेने हैं 6 केले, आप सेव या फिर ककड़ी भी छ्या की संख्या में ले सकते हैं, या फिर आप 6 अलग अलग प्रकार के फल भी ले सकते हैं, अब हमें लेना है एक घीका तीपक और थोड़ा सा घी जो की भैसका होना चाहिए, गाएक के घीका आपको यूज नहीं क आप गमले की मिट्टी से या फिर किसी पवित्र जगए की मिट्टी से बना सकते हैं, उसके बाद हमें एक धूप पत्ती लेनी है, भगवान को बषतर रूप में अर्पित करने के लिए हमें चाहिए होगी मौली, इसके बाद हमें लेनी है माचिस तीपक चलाने के लिए, अब हमें लेने हैं पसाई के चावल, हल्सष्टी की पूजा में इनी चावल का यूज किया जाता है, जो लोग हल्सष्टी का प्रत रखते हैं वो इनी चावलों को खाते हैं और इनी चावलों को छटमाता को चड़ाया जाता है, और इनी पसाई के चावल को भिगा करके पीस करके एपन बनाये जाता है जिससे हम छटमाता का चौक और छटमाता का चित्र काड़ते हैं उसके बाद हमें हवन के लिए कुछ लौगें भी लेनी होगी अब हमें चाहिए होगा हवन के लिए थोड़ा सा कपूर माता पारवती को और छटमाता को लगाने के लिए हमें सिंदूर लेना है साथी हमें लेना है आलता माता पारवती को लगाने के लिए और छटमाता को लगाने के लिए माता को चड़ाने के लिए आप अपनी शधा अनसार कुछ पैसे ले लीजिएगा उसके पात आप एक हवन कुंड ले लीजिए जैसा भी आपके पास हो मिट्टे का तामे का या फिर पेतल का छटमाता की पूजा में हवन भी किया जाता है साथ ही हमें दूप सामिक्री वी चाहिए जिससे हम मातरानी का हवन करेंगे अब हमें लेने हैं कुछ पुष्प छटमाता की पूजा में आप कोई भी पुष्प मातरानी को अपित कर सकते हैं मैंने गैंदे के गुलाब के और सफेद पुष्प लिये हुए हैं साथ ही आपको इस प्रकार की दो खाली कटोरी भी लेनी है जिसमें आप मातारानी के लिए भोग तयार करेंगी एक कटोरी में आप पसई के चावल का भोग तयार करेंगी और एक कटोरी में आप साथ अनाजों का भोग तयार करेंगी फ्रेंट्स हलसष्टी की पूजा में आपको किसी भी प्रकार से सक्कर का सेवन नहीं करना है आप सक्कर से बनी हुई मिठाई का बोग मातरानी को छटमाता को लगा सकती है लेकिन आपको उस मिठाई का सेवन नहीं करना है साथ ही आप जो पेड़ पर फल सबजी आते हैं उनका सेवन कर सकती है लेकिन आप जो फल सबजी जमीन में उखते हैं उनका सेवन आपको हल सश्टी की पूजा में भूल कर भी नहीं करना है साथ ही जो लोग ब्रत रखते हैं वो इस ब्रत में नाड़ी की भुजिया और ड्राइफूट्स भी खा सकते हैं को टाइम से मिल सके धन्यवाद फ्रेंड्स बोलिए हल सश्टी माता की जै कॉमेंट्स में हल सश्टी माता की जै अवस्च लिएगा